वक्त से लड़कर जो नसीब बदल दे, इंसान वही जो अपनी तकदीर बदल दे। कल क्या हो कभी मत सोचो मेरे दोस्त, क्या पता कल खुद वक्त अपनी तस्वीर बदल दे। हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आपका अपना चैनल Aryan study centre में। आज हम लोग एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक को समझेंगे जिसका नाम है निर्देशांक ज्यामिति। और इस निर्देशांक ज्यामिति को समझने के लिए आप हमारे वीडियो पर बने रहिए ताकि आपको अच्छे से निर्देशांक ज्यामिति समझ में आ जाए। और यहाँ पर हमने कुछ पॉइंट्स लिख रखा है, इन पॉइंट्स को एक एक करके हम समझेंगे। ये सारे निर्देशांक ज्यामिति में आते हैं, तो इनको समझने के लिए आप हमारे वीडियो पर बने रहिए। तो चलिए एक एक करके हम समझते हैं। हेलो फ्रेंड्स, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि एक रेखा खींचेंगे। सबसे पहले एक क्षैतिज रेखा खींचेंगे। इस तरह जो लेटी हुई रेखा होती है उसको क्षैतिज रेखा कहते हैं और क्षैतिज रेखा को एक्स अक्ष कहते हैं। उसके बाद इसके बीचों बीच एक लंबवत रेखा खींचेंगे जिसको वाई अक्ष कहते हैं। और ये बिंदुएं जहाँ एक दूसरे को काटती है उस बिंदु को मूल बिंदु कहते हैं और इसे ओ से दिखाते हैं। अब इस बिंदु के ऊपर जो होता है धनात्मक होता है वाई अक्ष, और इस बिंदु के ये जो मूल बिंदु है इसके नीचे जो वाई अक्ष होगा वो ऋणात्मक होता है, उसको वाई डैश से दिखाते हैं। उसी तरह वो बिंदु के इधर का जो हिस्सा है एक्स अक्ष का वो धनात्मक होता है और वो यानी मूल बिंदु का इधर का जो हिस्सा होता है वो माइनस होता है, ऋणात्मक होता है, तो इसको एक्स डैश से दिखाते हैं। सबसे पहले हम इतना समझेंगे। उसके बाद हम इस धनात्मक पर कुछ अंक खींच लेते हैं, एक, दो, तीन, चार। उसी तरह ऋणात्मक तरफ भी खींचेंगे, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार। ऊपर के तरफ वाई अक्ष धनात्मक होता है, एक, दो, तीन, चार। मूल बिंदु से नीचे वाई अक्ष ऋणात्मक होता है, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार। ये हमने सबसे पहले क्या किया, निर्देशांक ज्यामिति का एक्स अक्ष और वाई अक्ष खींच लिए। उसके बाद ये जो दोनों बिंदु कटती है जहाँ पर, उनको कहा जाता है मूल बिंदु, मूल बिंदु। उसके बाद ये जो वाई अक्ष के दाहिने तरफ जो एक्स अक्ष है इसको धनात्मक कहा जाता है, वाई अक्ष के बाएं तरफ जो एक्स अक्ष है उसको कहा जाता है ऋणात्मक। उसी तरह एक्स अक्ष के ऊपर वाला जो वाई अक्ष का हिस्सा है उसको कहेंगे धनात्मक और एक्स अक्ष के नीचे जो वाई अक्ष है उसको कहेंगे ऋणात्मक। अब समझ लेते हैं कि किस रेखा को क्या कहते हैं। तो इस रेखा का नाम है एक्स अक्ष जिसको भुज भी कहते हैं। एक्स अक्ष को भुज के नाम से भी जाना जाता है। उसी तरह वाई, इसको कहेंगे वाई अक्ष। वाई अक्ष को कोटि के नाम से भी जाना जाता है, कोटि। इतना जानने के बाद अब देखिए यहाँ पे हमने लिखा है मूल बिंदु, तो हमने बता दिया कि मूल बिंदु का क्या होता है, कहाँ ये जो बिंदु है जहाँ एक दूसरे को रेखाएं काट रही है वो मूल बिंदु है। उसके बाद चतुर्थांश, तो ये जो चार भाग है, देखिए इसमें एक दो तीन चार भाग, इन चारों भागों को एक साथ मिलाकर चतुर्थांश कहा जाता है। और इन चारों भागों में से सबका नाम है, तो इसको हम लोग कहते हैं प्रथम चतुर्थांश। प्रथम चतुर्थांश, इसका जो साइन होता है वो होता है प्लस कोमा प्लस। अब एक चीज़ और समझ जाइए कि निर्देशांक ज्यामिति में हम सबसे पहले x का मान दिखाते हैं, उसके बाद y का मान, इस तरह से लिखा जाता है x कोमा वाई। निर्देशांक में जब भी इस तरह का लिखा गया हो तो पहला मान समझिएगा x का है, दूसरा मान y का है। इसको कहेंगे प्रथम चतुर्थांश। उसके बाद इसको कहेंगे द्वितीय चतुर्थांश। इसका साइन है माइनस कोमा प्लस। इसका नाम है तृतीय चतुर्थांश। इसमें जो साइन होता है, चिन्ह होता है माइनस कोमा माइनस। इसको कहेंगे चतुर्थ चतुर्थांश। इसमें साइन होता है प्लस कोमा माइनस। तो देखिए हमने यहाँ पर क्या क्या समझ लिया कि भुज किसे कहते हैं और कोटि किसे कहते हैं, चतुर्थांश क्या है, चतुर्थांश का नाम क्या है, उसके बाद मूल बिंदु को समझा और ये भूमिका। भूमिका का मतलब हो गया कि निर्देशांक ज्यामिति का जो शुरुआती परिचय है कि निर्देशांक ज्यामिति क्या होती है, इसमें एक्स अक्ष क्या है, वाई अक्ष क्या है और इसके चारों भागों को क्या कहा जाता है, इसी को हम लोग भूमिका या परिचय कहेंगे। तो अब चलिए हम लोग का जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है दूरी सूत्र का। तो अब हम लोग दूरी सूत्र बनाकर देखते हैं कि निर्देशांक ज्यामिति में दूरी सूत्र को कैसे बनाया जाता है। हाँ तो दोस्तों अब हम लोग क्या करेंगे कि दूरी सूत्र निकालना सीखेंगे कि दूरी सूत्र कैसे निकाला जाता है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर हम दो बिंदु लिखे हैं, मान लीजिए इसको हम ए नाम दे देते हैं और इसको बी नाम दे देते हैं। और ये निर्देशांक ज्यामिति पर मान लीजिए इसको अगर हम दिखाते हैं तो x का दो घर, सबसे पहले हमने आपको बताया क्या कि पहले x होता है फिर y होता है। तो x का दो घर, देखिए x का दो घर कहाँ है, यहाँ, और y का कितना घर, तीन घर, तो y कहाँ है, प्लस में है तो ऊपर जाएगा।
यहाँ पर, इधर से हम फिर दो घर आ जाएंगे, यहाँ मिल रहा है। तो इस बिंदु का नाम क्या है निर्देशांक ज्यामिति में, दो कोमा तीन कहेंगे। उसके बाद ये पॉइंट ए है, पॉइंट बी में क्या है, एक्स का चार घर वाई का एक, तो एक्स का चार घर चलिए यहाँ आएंगे और वाई का देखिए एक घर इससे ऊपर यहाँ पर इसके सामने ये, तो ये जो बिंदु है ये क्या है, चार कोमा एक है, जिसका नाम है बी बिंदु। अब हमें क्या करना है, ए और बी की दूरी निकालना है, यानी इस बिंदु से इस बिंदु की दूरी क्या है ये हमें ज्ञात करना है। तो इसको ज्ञात करने का सूत्र है ए बी बराबर, या इसको लिख सकते हैं हम दूरी सूत्र, दूरी सूत्र बराबर X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर, और पूरे का अंडर रूट कर देंगे। ठीक, अब यहाँ पर हम देख लेंगे कि एक्स टू हमारा क्या है, एक्स टू, देखिए ये एक्स वन है, ये एक्स टू है, ये वाई वन है और ये वाई टू है। तो एक्स टू कितना है, चार माइनस एक्स वन कितना है, दो, दो लिखेंगे स्क्वायर, प्लस वाई टू है एक माइनस वाई वन कितना है, तीन स्क्वायर। चार से दो घटा देंगे दो, दो का स्क्वायर प्लस एक से तीन घटा देंगे माइनस दो का स्क्वायर, अंडर रूट दो का वर्ग चार प्लस माइनस दो का वर्ग भी चार हो जाएगा। चार और चार को जोड़ देंगे तो रूट आठ हो जाएगा। आठ का वर्गमूल निकाल लेना है, आठ का वर्गमूल दो गुणा दो गुणा दो। हमें पता है कि इस रूट को हटाने के लिए दो संख्याओं का जोड़ा बनाना पड़ता है, तो दो संख्या का जोड़ा बन गया तो एक दो बाहर हो गया और इसका जोड़ा नहीं बना तो ये रूट के अंदर ही रह जाएगा, रूट दो। तो ए बी की इस बिंदु की, इस बिंदु से इस बिंदु की दूरी हो गई दो रूट दो, ये आंसर हो गया। हाँ तो दोस्तों अब समझेंगे दूरी सूत्र तो हमने समझ लिया, अब समझना हमें मध्य बिंदु। मध्य बिंदु कैसे निकलता है, तो मध्य बिंदु हम इसी का निकालेंगे, दूरी सूत्र जिससे निकाले थे निर्देशांक बिंदु का, उसी से। तो मध्य बिंदु बराबर होता है, सबसे पहले समझ जाइए, मध्य बिंदु का सूत्र होता है X one plus X two बटा में दो कोमा वाई वन प्लस वाई टू बटा में दो। तो मध्य बिंदु को हम x कोमा वाई लिख सकते हैं, क्योंकि यहाँ से जो मान निकलेगा हमारा x और y का निकलेगा बराबर। अब यहाँ पे एक्स वन एक्स टू क्या है, तो देखिए पहला एक्स वन वाई वन होता है, दूसरा एक्स टू वाई टू होता है। तो एक्स वन कितना है दो प्लस एक्स टू कितना है चार बटा में दो कोमा वाई वन कितना है तीन प्लस वाई टू कितना है एक बटे में दो। जोड़ दीजिए तो चार और दो छः बटा में दो कोमा तीन और एक चार बटे में दो। अब देखिए छः में दो से भाग दे देंगे तो दो तीन छः या काट भी सकते हैं एक बार में, तो यहाँ आ गया तीन कोमा दो एक कम दो, दो दूनी चार कोमा दो। तो एक्स और वाई का यहाँ मान निकला क्या तीन कोमा दो, यही हमारा मध्य बिंदु हुआ। तो आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब नेक्स्ट देखिए, अगर एक बिंदु दिया हुआ हो, जैसे मान लीजिए चार कोमा तीन, ये एक बिंदु दिया हुआ है, कहे कि इसका मूल बिंदु ज्ञात कीजिए, तो कैसे ज्ञात करेंगे? तो मूल बिंदु का सूत्र होता है, बहुत ही आसान है, मूल बिंदु बराबर x का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर, और दोनों का क्या करेंगे, अंडर रूट कर देंगे। तो यहाँ x क्या है चार का वर्ग हो जाएगा प्लस y क्या है तीन, तीन का वर्ग, चार का वर्ग सोलह प्लस तीन का वर्ग नौ, दोनों को जोड़ देंगे सोलह और नौ पच्चीस। अब पच्चीस का फैक्टर कर देंगे, गुणनखंड कर देंगे तो पाँच से पाँच पच्चीस पच्चीस, पाँच गुणा पाँच। और हमें पता है कि इस रूट को हटाने के लिए दो संख्या के बदले एक संख्या लिख देते हैं तो ये रूट हट जाता है। तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, मूल बिंदु हमारा पाँच। अब समझते हैं हम लोग विभाजन सूत्र। विभाजन सूत्र क्या होता है, कैसे बनता है। तो देखिए यहाँ एक प्रश्न है, उस बिंदु का निर्देशांक ज्ञात कीजिए जो बिंदुओं माइनस एक कोमा सात और चार कोमा माइनस तीन को मिलाने वाले रेखाखंड को दो अनुपात तीन में विभाजित करता है। तो मान लेते हैं कि एक रेखाखंड है जिसका एक का निर्देशांक है माइनस एक कोमा सात, दूसरा है चार कोमा माइनस तीन, और इस रेखाखंड को दो अनुपात तीन में बांटा जा रहा है, दो अनुपात तीन में। तो इसका नाम मान लीजिए हम ए दे देते हैं, इसका बी और इसका हम दे देते हैं पी। यानी हमें पी निर्देशांक ज्ञात करना है जो कि इस रेखाखंड को दो अनुपात तीन में बांटता है। तो सबसे पहले देखते हैं कि विभाजन सूत्र का फॉर्मूला क्या होता है।
विभाजन सूत्र बराबर होता है M one X two plus M two X one बटा में M one plus M two comma M one Y two plus M two Y one बटा में M one plus M two. तो देखिए हमें तो X two Y X one X two Y one Y two पता है कि ये एक्स वन होगा, वाई वन और ये एक्स टू वाई टू होगा, लेकिन एम वन और एम टू क्या है, तो देखिए यहाँ पर दिया हुआ है दो अनुपात तीन, तो इसको कहेंगे एम वन, इसको कहेंगे एम टू। तो अब यहाँ पर हम सूत्र में बैठा देते हैं, तो एम वन कितना है दो गुणा एक्स टू कितना है देखिए चार, प्लस है प्लस का साइन देंगे, एम टू, एम टू कितना है तीन गुणा एक्स वन, एक्स वन कितना है माइनस का एक बट्टा में एम वन और एम टू को जोड़ देंगे तो एम वन कितना है दो प्लस तीन। उसी तरह एम वन लिख लेंगे दो गुणा वाई टू, वाई टू देखिए कितना है माइनस का तीन प्लस एम टू तीन है गुणा वाई वन कितना है सात बटा में दोनों को जोड़ देंगे दो प्लस तीन। सबसे पहले गुणा हो जाएगा तो दो चौक आठ प्लस माइनस माइनस तीन एकम तीन बटा में तीन और दो जोड़ देंगे तो पाँच हो जाएगा, कोमा माइनस छः प्लस तीन सात इक्कीस बटा में पाँच। अब इसको हम यहीं पर दिखा देते हैं, आठ से तीन घटा देंगे पाँच बटा पाँच कोमा इक्कीस से छः घटा देंगे तो पंद्रह बटा पाँच, पाँच में पाँच से भाग दे देंगे तो एक बार में एक कोमा पाँच पाँच तीन पंद्रह तीन। तो देखिए यहाँ पर हमारा जो मध्य वो जो बिंदु है पी बिंदु, यहाँ पर ये जो बिंदु है इसका निर्देशांक कितना निकला एक कोमा, तो यहाँ लिख देंगे वह बिंदु है एक कोमा तीन। हाँ तो दोस्तों ये रहा हमारा निर्देशांक ज्यामिति का वीडियो जिसके बारे में हम लोगों ने आज सीखा समझा। और यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी निर्देशांक ज्यामिति को अच्छे से समझ सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।